जैम आता थी मित्रों मेरा नाम पंडीत प्रकार जूथी मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं नौंबर में कन्या रासी के मासिक रासी फल के बारे में यानि कन्या रासी कैसी हो कि धन की स्वास्त की परिवार की उनके दामपत्य जीवन की उनके प्रेम किस्थती उनके सोभाग जालनाव के कि ततिन क्या ग्रेट उच्छर रंग लाने वाले इसके बारे में इस कारेकरन में हम डिटेल में मितरों का रिकरम में चर्चा करेंगे और चर्चा अगर आपको अच्छी की हमारा कुंडली का विश्यशन अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें चलिए सबसे पहले हम नौंबर के बारे में बात कर लेते हैं स्वास्त के बारे में बात कर लेते हैं तो भई नौंबर के मैने में कन्याराशी में ही केतू विराजमान है और इसका पूरा प्रभाव नौंबर के मैने में कन्याराशी को मिलेगा यानि कि नौंबर में थोड़ा दर्द की समस्या हाथ पेरों में दार्द पीट में दार्द सर में दार्द माइग्रेन में दार्द मतलब हलका मीठा मीठा दार्द आपको रहने वाला है मसल्स का दर्द रहने वाला है खासकार अगर देखा जाए एक तारिक से लेका और पच्चीस तारिक यानि करीबन करीबन पूरा महीना हलका हलका दर्द आपके शरीर में रहने वाला यानि नौंबर के मेने वेले आत्मविश्वास अच्छा रहेगा लेकिन दर्द की समस्या रहेगी धन की स्थिति के बारे में बात करें तो तीन घरे धन बाहों में कन्या राशी के बैटे हैं सूरिय बुद्ध और मंगल तीनों घरे बैटने से तीन बड़े लाप नौंबर में कन्या राशी को हो सकते हैं और साती सात कुछ खर्चा भी नौंबर के मेने में आपका होगा सबसे पहले कन्या राची के तीन बड़े लाप के बारे में बात कर लेते हैं यदि आपने गौर्वर्मेंट में कुछ अपलाई किया है कोई फंड आपके आने वाला है तो वह भी नॉम्बर में आपका आ जाएगा ऐसा योग नजर आ रहा है या सरकारी योजना का या सरकारी धनलाप आपको नॉम्बर में मिलता हुआ नजर आ रहा है साती साथ दूसरा देखा जाए तो एक्स्ट्रा डील आपकी हो सकती है यह extra अचानक धनलाब कही ना कही से धनलाब आपको काम के इलावा नॉंबर में दिखाई देगा साती साथ देखा जाए कारे स्थल से भी आपको जबरदस धनलाब होगा तो तीन बड़े लाब कन्या राजी को नॉंबर में नजला रहे हैं साती साथ की ख़रचा भी होगा धन यानि मान अšता हो आपका वान में धन कर चोगा मशीन किसी मशीणीरी में न और यह बात करनें परिवारिक दीवन तो आपके घर में होगा या रिस्तिदारी में होगा आपको जाना पड़ सकता है घर के अंदर नौंबर में पौजिटिव वाई परिवार के अंदर रहे कि पूजापूर्ट का महल रहेगा हवन का महल आपके ह्व अब बात कर लेते हैं कन्याराशी की संतान के बारे में तो संतान की इस्थिय सब Iss Batman का मेना नॉर्मल स्थिपर रहेगा यनि ठीक्टाक रहेगा बस संतान के इंदर आलस्पन अधिक दिखाई देगा संतान को दस बार एक काम को करने को आपको कहना पड़ेगा कहीं जाने को कहना पड़ेगा किसी बात को मनाने के लिए संतान के साथ में बस struggle करना पड़ेगा बाकी नॉर्मल है अब बात करें विद्यारतियों के लिए तो विद्यारतियों के लिए नॉम्बर का महिना यानि पूरा नॉम्बर एक से 30 नॉम्बर तक नॉर्मल रहने वाला है देखा जाए तो कुछ अच्छा भी रहेगा कुछ बुरा भी रहेगा यान रखेगा दोस्तियों के बहकावे में नॉम्बर को नहीं आना है वो नशे और जुए में आपको फसा सकते हैं आपसे ये कह सकते हैं कि ये चीजे करनी हैं तो नशे और जुए से आपको साबधान रहना है दोस्त आपको इसकी आदट डाल सकते हैं या इसका पहला चरण साब धानी रखनी है कोई कितना भी फूर्ट करे आपको करना नहीं है साती साथ आप कन्या रासी के नौकरी भाहों के बारे में बात करेते हैं तो भाई शनी चार नौवंबर से मारगी हो जाएंगे यानि 6 योग आपका एक्टिव यानि 4 नौवंबर के बाद आपकी ऑफिस में आपकी पावर बड़ा दी जाएगी मेनेजमेंट आपको बड़ा पद दे सकता है या बड़ा प्रोजेक्ट दे सकता है ऐसा योग नजरा रहा है और 37 जीवन के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम प्रेमी प्रेमी का लव कपल के बारे में बात करें तो भई आपके पार्टनर का नौवंबर के मेने में पद प्रमोशन के योग बनते हैं करियर में उनको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा और आपका पार्टनर कर जॉप से या व्यपार करते हैं उसमें बड़ा खुश होता हुआ नजर आएगा हाँ साती साथ पाटनर देखा जाए नॉवंबर के मेने में हाथ पेरों के दर्द की समस्या उनको रह सकती है या हल्की चोट आपके partner को नौंबर में लग सकती है बात करें पती पत्नी के लिए बात करें तो नौंबर का मेन भी आपका partner किसी सादना किसी पूजा पार्ट में विजी रहने वाला है, हाँ करियर में पदř प्रोमोचन के अच्छी योग नजर आ रहे हैं, साती सात पार्टनर के साथ में आप किसी मंदिर के में जाएंगे Karma में, या तीर्द यात्रणा में जाएंगे ऐसा योग नजर आ रहा है, और पार्टनर के परिवार के अंदर कोई मांगली काम होने के योग नजर आ रहे हैं यानि पार्टनर के भाई बहन या माता पिता या उनके परिवार में नौंबर में कोई ना कोई मांगली काम होगा जिसमें आप पाट लेंगे यानि पार्टनर के द्वारा आपको कोई ना क कोई आप उनके परिवार से रिलेटिट खुशकबरी या मांगली काम का सुब समाचार आपको सुनाई देगा तो कुल मिलाके प्रेमी प्रेमी का पती पत्नियों दामपत्य जीवन आपका अच्छा है अब बात कर लेते हैं कन्या राशी वाले उनकी जो व्यपार करते हैं की नंवमबर में शौट आउट होगी साती साथ सेल्स और प्रॉफोमेंस बहुत जबरदस रहने वाली है नंवर के मेने में अशुप के बारे में बात करें तो मशीन इसमें बड़ा खर्चा रहेगा बिजली पे आपका खर्चा रहेगा मशीन और बिजली इसमें आप थोड़ा परिशान रह सकते हैं तो कुल मिला के देखा जाए तो सेल्स के लिए अच्छा नॉम्बर का महिना रह सकता है तो मित्रो इस कारिकर में बाज़तना ही मुझे जैजाद जै मता दी